Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और अभी रात का टाइम है, आठ बज रहे हैं तो रात ही है। और ये देखिए, ये लोग खाना खाने के लिए आए हैं। तो घर के अंदर तो मैं कभी नहीं लाती इसे, क्योंकि टाइगर घर के अंदर रहता है, बहुत चिल्लाने लगता है, फिर इसे खाना ही नहीं खाने देता। पर आज काफ़ी लेट हो गई है और बाहर लाइट नहीं है, गली में अंधेरा है, बिजली चली गई है। तो तो इनको ना खाना खिलाते समय मुझे खड़ा रहना होता है, क्योंकि गाय गली में बहुत सारे घूमते रहते हैं, तो फिर इसको खाने नहीं देता, इसका सारा खाना वो खा लेता है। तो मैं इसलिए घर के अंदर लेके आई हूँ और टाइगर को रूम में बंद कर दी हूँ। तो और आज ये लोग भी खाना खाने में लेट हो गए हैं, क्योंकि हर रोज़ मॉर्निंग में साढ़े छः बजे आता है और शाम को सवा सात, साढ़े सात ऐसे आता है। जब टाइगर को घुमाने के लिए ये लेके जाते हैं तो इसका फिक्स टाइम है, पता नहीं इनके पास कौन सी घड़ी होती है, एकदम राइट टाइम पे ये आ जाते हैं। पर आज ये दोनों छोटे बच्चे जो हमारे पड़ोस में रहते हैं, उनकी बाउंड्री के अंदर कब कैसे फंस गया पता नहीं चला। जब सवा सात हुई है तो इसको लेके, टाइगर को लेके घुमाने के लिए गए हैं अन्नू और हस्बैंड। तो मैं बाहर निकली कि इस इन लोगों को भी खाना दे देती हूँ, पर था ही नहीं कोई। फिर मैं बार बार बाहर जाके देख रही थी कि क्यों नहीं आया, क्या बात है खाना खाने के लिए, क्योंकि हमें भी आदत हो गई है इन लोगों की, नहीं आता है तो फिर मैं परेशान हो जाती हूँ। तो नहीं आ रहा था। मैं जितनी बार गेट से बाहर निकलती उतनी बार हल्की सी आवाज़ आती रोने की, बहुत ही धीमी आवाज़ में। तो एक दो बार तो मैं ध्यान नहीं दी, लेकिन जब बार बार ये आवाज़ मेरे कानों में आने लगी तो मैं कही क्या है, कहीं फंसा तो नहीं है ये। फिर जब अन्नू आया है टाइगर को लेके तो मैं अन्नू को बोली, अन्नू देख ज़रा, जो ये कहीं फंस तो नहीं गया, क्यों नहीं आया। तो पहले तो बोला कि नहीं मम्मा आपको वहम होगा, कहीं से कुछ आवाज़ नहीं आ रही है, मुझे तो नहीं सुनाई दिया है। मैं थोड़ा गली के पास जाके देखता हूँ। गली के मोड़ पे ना ये लोग चारों चार हैं, वो चारों सोते रहते हैं और उधर कई लोग हैं जो इनको खाना भी खिलाते हैं, तो ज़्यादातर उधर ही रहता है। वहाँ देख के आया, वहाँ नहीं मिला। फिर जब गली में आया तो उसे भी रोने की आवाज़ सुनाई दी। फिर वो गौर किया जो कहाँ से आ रही है आवाज़, तो पता चला ये बाउंड्री के अंदर फंसा हुआ है। तो बाउंड्री जो है वो पुरानी सी दीवार है, तो उसमें छोटा सा होल है। जब ये झुक के देखा तो देखा दो आंखें अंदर से झांक रही है। बोला मम्मा ये फंस गया उधर। फिर पड़ोसी को बोले कि दो बच्चे फंस गए हैं बाउंड्री के अंदर, आप प्लीज़ निकाल दो। फिर वो बाहर निकाले तो फिर इनको लेके आई हूँ घर के अंदर। और आज तो इतना मतलब इनको देख के वो हो रहा था कि बेचारे बच्चे क्या सोच रहे होंगे मन में कि मेरा खाना खाने का टाइम हो गया, आज मैं भूखा हूँ और यहाँ अंदर फंसा हूँ, कोई तो देखो, कोई तो निकालो मुझे।
तो फिर ये लोग दूध रोटी तो खाते नहीं है तो ब्रेड दूध दी, पर आज पता नहीं क्यों इतना भूखा था। मॉर्निंग में तो आया था ये खाना खाने के लिए और हमने खाना भी दिया था, पर आज बहुत भूखा था तो दूध ब्रेड भी खा लिया। फिर बैठा रहा तो दूध रोटी दी हूँ, वो भी खा लिया। टाइगर का खाना रखा हुआ था, दोपहर में टाइगर को एग राइस देती हूँ, उसको वही खाना पसंद है। तो अभी नहीं खाता है, कम खाने लगा है टाइगर भी, गर्मी बहुत पड़ती है तो उसकी वजह से उसका खाना वो आज नहीं खाया ठीक से, तो उसके खाने को भी इसने जूठा कर दिया, तो वो भी दे दी, वो भी खा लिया। <laughs> मैं कही क्यों इतना भूखा है ये। और इसकी माँ आई बाद में आई, तो मैं इसको डांट भी रही थी कि उस टाइम से तो आई नहीं, जिसके कारण मैं ज़्यादा परेशान हो रही थी कि माँ भी नहीं आई। पर ये बेचारी भी क्या करती, ये कैसे निकालती, बेचारी परेशान तो होगी ही। तो दोनों बच्चे जब खा लिए हैं तो फिर इसको भी खाना दे दी। तो ये छोटा वाला जो है खाना तो भरपेट खा चुका है, पर मैं दूध दी हूँ तो इसलिए ये दूध अपना पी रहा है। और इन लोगों के भी बहुत नखरे होते हैं, पर आज बहुत अच्छे से खाना खाया है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और आज तो मैं सोच सोच के परेशान हो रही थी कि बताओ ये बच्चे सब बेचारे क्या सोच रहे होंगे। चलिए तो मैं फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।